अच की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपके फोन में ATL SIM में नेटवर्क नहीं आता है और ATL SIM में यहाँ पर यहाँ पर यह cross mark आता है cross network आता है तो इसे ठीक कैसे करें तो इसके लिए आप अपने फोन में settings open करिए setting में SIM card and mobile network पर किलिक करिए उपर यह SIM 1 आएगा SIM 2 आएगा तो जैसे SIM card में ATL का SIM है उस SIM पर किलिक करिए हमने यह SIM 1 पर किलिक किया SIM 1 पर किलिक करेंगे तो अब यह नीचे वोल्टी यह आएगा यह बंद है तो इससे on करिए नीचे preferred network टाइप पर किलिक करिए 2G 3G select है तो उपर यह 4G 5G आएगा 4G 5G auto select करिए नीचे operator पर किलिक करिए उपर auto select करिए इससे बंद करिए नीचे off करिए फिर से off करिए अब यह searching लेगा तो कुछ second wait करिए अब जब आपका SIM card है अपने आप network select करेगा 8L 4G तो यह auto select on करिए यह on होने के बाद back आए शेटिंग में नीचे आएए additional setting पर किलिक करिए और नीचे आए बैक अपन रिसेट पर किलिक करिए उपर यह reset network setting पर किलिक करिए फोन का lock password एंटर करिए और नीचे reset network setting पर किलिक करिए तो यह करने से कोई data delete reset नहीं होता है तो बस यह reset network setting पर किलिक करिए और यह network settings reset होने के बाद phone को reboot करिए और अब चेक करिए आपके phone में एटल सिम में network आ रहा है बट अगर फिर भी यह cross network आता है तो आप अपने नेरे statal service center जा सकते हैं और आपको पता करना है कि आपकी SIM क्यों नहीं चल रही है क्यों network नहीं आ रहे हैं तो यह आप service center जाके पता कर सकते हैं तो अगर आपको यह video पसंद आई तो इस video को like जरूर करें